हलो एविवान आज एक बहतरीन और ओन डिमांड टॉपिक की शुरुआत करने जा रहे है चैप्टर का नाम है वेक्टर अलजेब्रा इसको अलग-अलग चैप्टर में मैंने डिवाइड कर दिया है मॉड्यूल का नाम समझ लीजिया वेक्टर है जनाब ओके जी क्या है इस प आज के वीडियो में बताने वाला हूं तो चलिये शुरुआत करते हैं इस इंट्रोडक्री सेशन के साथ और बिल्कुल आपकी यो-यो के साथ और मोहबत ओले लाइक के साथ प्यारवरे शेयर के साथ क्योंकि सभी जानते हैं सबी जानते हैं शेरिंग इसके साथ साथ पकड़ पकड़ के वाली सब्सक्राइब जरूर होनी चाहिए वाटसब ग्रूप टेलीग्राम चालर और इंस्टग्राम हैंडल पर जरूर फॉलो हो जाना चाहिए नीचे गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबका लिंक दे दिया है चलिए पूरे जोश जुनून और ताकत के साथ शुरू करते हैं आज के सेशन को क्या है यह वेक्टर का पूरा मॉड्यूल अच्छे से समझ लेते और पिर आगे जाते हैं तो हेडिंग डालना चाहता हूं मैं वेक्टर सर हम लोग ने 11 12 स्टैंडर्ड में या फिर डिप्लोमा में जरूर इन वेक्टर का जिक्र किया था जरूर थोड़ा बहुत पढ़ात ता क्या वही वेक्टर आज continue होने वाला है जी हाँ वो जो वेक्टर जो आपने physics में पढ़ाता वो application ता जो math में पढ़ाता वो actual vector mathematical representation था उन दोनों का combination आज हम लोग पढ़ रहे होंगे आज से in fact शुरू कर रहे होंगे यह वेक्टर का पूरा जो module है cdc बात है definition सब को पता है एसी कोई भी चीज जिसको magnitude भी होता है और जिसको direction भी होता है उसको कहा जाता है vectors मतलब मैं अगर कोई car चला रहा हूं तो जाहिर सी बाते उसको एक speed होता है उसको एक direction होता है उसको बोलते है vector तो आप कौन से quantity में चल रहे हो vector quantity में चल रहे हो लेकिन ऐसी कोई quantity जिसको सिर्फ और सिर्फ speed है जनाब सिर्फ speed है या फिर सिर्फ magnitude है ओके जी direction नहीं है उसको कहा जाता है scalars तो there are two types of quantities physical quantities physical quantity क्यों बोलते हैं इसको because यह physical activity से दिखाया जाता है तो यह दो quantity है scalars and vectors तो scalar में जादा तर पढ़ने लाएक कुछ है नहीं क्यों क्योंकि उसको सिर्फ magnitude है जहां पर direction आता है वहां पर positive, negative, addition, subtraction, multiplication, division यह सारी कहानी उसमें डूबी रहती है इसलिए vector को बड़े detail में पढ़ा जाता है अब vectors का यह जो module है मैंने तीन chapters में इसको बिलकुल divide कर दिया है बड़े important से topic के पहला है vector algebra यह बिलकुल क्या रहेगा आपका review रहेगा जो आपने previous standards में पढ़ा है कुछ numerical हम लोग इस chapter के अंदर पढ़ रहे होंगे तो इसके sessions बड़े कम होंगे लेकिन जो second और third topic के बहुत ही जादा important है नाम है vector differentiation वेक्टर differentiation वेक्टर differentiation वेक्टर differentiation और तीसरा जो है जिदर differentiation है मतलब derivative आए तो उसका सगा भाई जो हमेचा जगडते रहते हैं वो रहेगा integration तो यहां पर यह भी बिलकुल आपको पढ़ने मिल रहा होगा vector integration देखिया जो लोग first year engineering से आए है sem1 sem2 उनको पता है double integration triple integration यह सब कुछ हमने already semester 2 में पढ़ लिया है इसी का application आपको vector integration के अंदर दिखाई पढ़ने वाला है बेहद important to calculate the area of any section any random body का अगर area आपको find out करना है rigid body है या कोई भी एक shape है उसका अगर area find out करना है तो vector integration बहुत ही जादा important है अगर आप mechanical, civil, automobile या फिर electrical से जुड़े हो तो बहुत जादा काम में चीज आने वाली है यह vector integration नामक क्योंकि आगे जाके आपको इसके related subjects है जो आपको वहाँ पे यह particular चीज use करना है उस समय पे आपको कोई नहीं बताएगा कि vector integration क्या होता है ओके तो बड़े ही ध्यान से इन sessions को जरूर follow करते रहे है vector differentiation के अंदर आपको बिल्कुल डेल की कहान ही पढ़ने मिलेगी है ना डेल क्या होता है del square यह सब कुछ आपको यहाँ पढ़ने मिल रहा होगा तो यार अलग-अलग part में अलग-अलग हिस्सों में अगर कोई भी चीज को आपको divide करना है with some direction तो आपको वहाँ पे vector differentiation का काम आ जाता है ओके जी तो आज मैं कुछ basic चीज़े vectors के related लेने वाला हूँ जैसे कि पहला चीज सबको पता है कि vector product लेकिन vector product से पहले मैं काफी लोगों को बताना चाहता हूँ कि operations of vector इसको मैं नाम दे रेता हूँ operations of vector quantity of vector quantity अब इसके अंदर क्या होने वाला है पता है क्या operations of vector quantity operation माने यहां पे होगा addition, subtraction, multiplication, division यह सब कुछ आपको यहां पे दिखने मिलेगा ठीक है जी तो आज के लिए पहली quantity में लेना चाहता हूँ that is addition addition of two vectors addition of vectors of vectors ok addition of vectors अब क्या होता है इसके अंदर पता है क्या इडिशन औफ vectors मतलब क्या है कोई भी दो vectors को आपको सीधी तरीके से add करना है for example मैंने यहां पे एक वेक्टर लेना है suppose यह ایک मेरा vector है ठीक है और यह यहाँ से यहाँ पहुँच रहा है ठीके अब यह यहाँ पहुचेगा इसका मतलग क्या है देखिए यह ऐसे जुढ़ जाएगा मैं थोड़ा extend कर लेता हूँ इस diagram को तो इस प्रकार से यह ऐसे यहाँ पर जुढ़ जाएगा तो दोनों को क्या है डिरेक्शन है ठीक है तो मैं इनको नाम देना चाहता हूं ठीक है इसको लिखेंगे कैसे हम लोग बड़ी द्यान से देखिए मतलब पी से एक गारी चल रही है फी से गाड़ी निकली और Q तक जाके पहुची वापस से Q से वही गाड़ी निकली और R तक जाके पहुची इसका मतलब PQ बार प्लस QR बार इन दोनों वेक्टर्स को अगर मैं add करू तो in fact मैं P से लेकर कहां तक पहुचा R तक पहुचा तो that is equated to PR बार इतना simple और बिलकुल मज़ेदार सा यह चीज यहाँ पे अपको पढ़ने मिलेगा PQ बार प्लस QR बार इसको कई सारे जगे पे बोला जाता है ट्रैंगल लौ इसके रिलेटेड एक और लौ है जिसको हम लोग बोलते है पैरललोगरम लौ तो यह फिलाल हम लोग ट्रैंगल लौ पढ़ रहे हैं मतलब कोई भी दो अगर अडिशन करें तो मुझे थर्ड साइड मिलती है उसको कहा जाता है ट्रैंगल लौ ओके जी next हम लोग बूल रहे है subtraction वही कहानी अगर अलग direction में हो जाता है तो vector will be a negative vector for example मैं आपे आपको बताना चाहता हूँ कि यार negative vector क्या होता है इसका direction बड़े ही important है negative vector क्योंकि negative vector समझ गया तो subtraction तो मेरे ख्याल से बहुत ही हलवा हो जाएगा आपके लिए बड़े ध्यान से सुनिए तीकर यह a to b अगर मैं जा रहा हूँ a to b है यह तो यह suppose a bar है okay I am traveling from a to b okay I am traveling from a to b that is called as a bar तीके if anyone a और b यही पे है यही पे है बस उन्होंने direction change कर दी अब b to a जा रहा है तो उसको बोलते है minus of a bar negative vector मतलब direction change होगे तो उसको बोलते है negative vector usually जो positive vector होता है it always travel from left and side to right and side left to right travel होते रहता है अगर वो उल्टा जाता है तो समझ लेने का वो क्या है negative vector है इतनी सीडी तरीके से यह बिलकुल क्या है एगदम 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 बिलकुल उसको की कहते है negative vector ठीक है कुछ और quantity की तरफ जाते है जिसको हम लोग बोलते product of vector यह सबसे जादा important सबसे मतलब क्या ही बोलू बरोसे मन topic है product of vector product of vector क्या होता है product of vector बड़े ध्यान से देखे product of vector मतलब दो vectors को आपको क्या करना है addition करना है लेकिन यह addition दो प्रकार की होती है एक होता है scalar product और दूसरा होता है vector product ठीक है जी दूसरा होता है vector product यह बड़ाई important सा दोनों product होने वाला है scalar product और vector product क्या होता है scalar product क्या होता है vector product बड़े ध्यान से देखेंगे लेकिन इनको detail में हम लोग समझने वाले है next session में उसके formula क्या है उसका properties क्या है यह बिलकुल हम लोग basics of vector में पढ़ने वाले है जो मेरा next session होगा आज मैं सिर्फ introduction दे रहा हूँ आपको ठीक है जी and next one अपने को देखना है magnitude of vector magnitude of vector इसकी बारे में मैं थोड़ा बहुत आपको बता देता हूँ magnitude of vector मतलब कोई भी एक vector है for example मैंने आपको कहा दिया कि एक vector है P bar ठीक है P bar वो बोला गया है AI प्लस BJ प्लस CK मतलब यहाँ पे I bar J bar K bar है तो कोई चिंता नहीं है कोई कोई लोग इसको cap भी बोलते हैं ठीक है तो cap मतलब unit vector cap मतलब unit vector ठीक है तो फरक नहीं है unit vector का मतलब होता है जिसका magnitude one है क्या है one है ठीक है magnitude अभी magnitude मतलब क्या सर तो देखिए जिसको mod के अंदर लिखा जाता है और जिसको calculate किया जाता है I, J और K के coefficients को लेने का I, J, K का coefficient क्या है यह A है यह B है यह C है तो यहाँ पे C square plus C square इसको जो value मिलेगी उसको कहते है magnitude of vector बहुत ही जादा important क्योंकि हर sum में usually यह लगता ही लगता है अपने को magnitude of vector क्या बोला मैंने I, J, K का coefficient लेने का और उसका square करके addition कर देने का और जो answer आएगा उसको square root में डाल लेने का उसको बोलते magnitude of vector ठीक है जी तो यह बहतरीन पार यह important कुछ operation से जो अपने को पूरे vector में काम में आने वाले है scalar product और vector product क्या है यह basics of vector में देखेंगे next session में लेकिन उसके पहले आपको एक चीज़ जरूर करनी है कि अभी तक अगर आपने बिल्कुल अपने channel को subscribe नहीं किया तो जल्दी जल्दी subscribe कर दो इस vector की series को बहुत प् friends के group में इसको share जरूर करना मिलते next session में basics of vectors के साथ तब तक के लिए bye bye take care and thank you so much guys